हेलो दोस्तों, मेरा नाम है मानव प्रसाद, आप देख रहे हो Hindi Tech Video. और इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं Xolo Omega 5.5 के लिए फाइनली MIUI 8.2.1 stable ROM release हो गया है। और इस रोम को अपने Xolo Omega 5.5 के अंदर कैसे इंस्टॉल करते हैं, कहाँ से डाउनलोड करते हैं, इसके बारे में हम इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं, जान लेते हैं। दोस्तों, इस तरह की वीडियो को देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो। सब्सक्राइब कर देने के साथ साथ जो घंटी वाला आइकन है उसे दबा दो। इससे क्या होगा, जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूंगा आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा और आप हमेशा ही मेरे साथ कनेक्टेड रह पाओगे। दोस्तों, एज यूजुअल डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अंदर लिंक है, उस लिंक पर जाके आपको MIUI को डाउनलोड करना होगा। आपको गूगल ड्राइव का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर लो। दोस्तों, इस जो पैकेज है, इस पैकेज के अंदर ही जी ऐप्स है। अगर आप फिर भी जी ऐप्स डाउनलोड करना चाहते हो तो opengapps.org करके वेबसाइट है, वहाँ से आप जी ऐप्स को डाउनलोड कर सकते हो। उसके साथ साथ इस एप्लीकेशन के अंदर आप एक्सपोर्ट को इंस्टॉल कर सकते हो, अपनी डॉल्बी एटमॉस को इंस्टॉल कर सकते हो। कैसे इंस्टॉल करते हैं इसलिए मैं ऑलरेडी डेडिकेटेड वीडियो बना चुका हूँ, उसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में छोड़ दूंगा, सो आप वहाँ से भी देख सकते हो। इसके अंदर क्या क्या न्यू फीचर है, क्या क्या बग फिक्स हुए हैं और क्या क्या है। दोस्तों, ये जो फोन है इसके अंदर MTK के प्रोसेसर है और जिसकी मैं मेरे अगली वीडियो में बताया था, MTK processor के अंदर डेवलपमेंट थोड़ी सी डिले होता है और धीरे धीरे से होता है as compare to Snapdragon. So finally thanks God Omega के अंदर MIUI 8 का सपोर्ट आ गया है। दोस्तों, बहुत सारे कस्टमाइजेशन है MIUI 8 के अंदर। आपके इस अपडेट के अंदर आप 3 फिंगर से स्क्रीनशॉट ले सकते हो, उसके साथ साथ आप 2 फिंगर से क्विक रिप्लाई भी कर सकते हो। जितने भी MIUI के फीचर है सब इस रोम के ऊपर है, तो ये काफ़ी अच्छी बात है। और अगर आप चाहो तो सिंपली यूट्यूब के ऊपर सर्च कर देख सकते हो MIUI 8 2.1 के अंदर क्या क्या फीचर है। सो वहाँ पर जो जो फीचर सबको बताएगा वो सब इस रोम के ऊपर है। उसके बाद बात करते हैं कैसे इस रोम को इंस्टॉल करना पड़ेगा। सिंपली आपको दोस्तों वॉल्यूम डाउन की और पावर की को एक साथ प्रेस करके आपके कस्टम रिकवरी के ऊपर बूट होना पड़ेगा। अगर आप नहीं जानते हो कस्टम रिकवरी कैसे इंस्टॉल करते हैं, सिंपल गूगल के ऊपर और यूट्यूब के ऊपर सर्च करके देख सकते हो। उसके बाद कस्टम रिकवरी के जाने के बाद पहला चीज आपको जो करना होगा वो आपका पूरा डेटा का, पूरा रोम का आपको बैकअप लेना होगा, क्योंकि इस प्रोसेस के दौरान सब कुछ आपका वाइप होने वाला है, सब कुछ आपको डिलीट हो जाएगा। तो पूरा डेटा का बैकअप ले लो। बैकअप लेने के बाद सिंपली वाइप पर जाके, एडवांस वाइप पर जाके जो जो चीज आपको चाहिए इंटरनल और एक्सटर्नल को छोड़कर बाकी सबको आप वाइप करना होगा। वाइप और फैक्ट्री रीसेट हो जाने के बाद सिंपली इंस्टॉल पर जाओ, जिस भी फोल्डर पर जिस भी स्टोरेज पर आपने रोम को और जीएप्स को रखा हुआ है वह पर जाकर उस रोम को और जीएप्स को सिलेक्ट करो। सिलेक्ट हो जाने के बाद सिंपली स्वाइप करके फ्लैश करो। दोस्तों, स्वाइप हो जाने के बाद सिंपली सिस्टम रिबूट पर क्लिक करके आप दोस्तों ध्यान दें, जो रोम है Redmi Note 3G के ऊपर से पोर्ट किया गया है और जैसे आप जानते ही हो ओमेगा के अंदर जियो सिम काम नहीं करता है, आप 3G ही चला सकते हो। सो Redmi Note 3G के अंदर से इस MIUI 8 की रोम को पोर्ट किया गया है Xolo Omega 5.5 के लिए। दोस्तों इसी तरह से अपने डिवाइस के अंदर MIUI 8 को आप इंस्टॉल कर सकते हो। ये जो मेथड है सभी MT6592 device के अंदर काम करते हैं। अगर आपके पास एक MT6592 वाला चिपसेट का फ़ोन है तो आप MIUI 8 को इंस्टॉल कर सकते हो, आपके फ़ोन के ऊपर कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। पर ध्यान दें दोस्तों, आपका पूरा जो स्टॉक रोम है, करंट रोम है, उसका डेटा का बैकअप ले लो। बाद में अगर कोई परेशानी हो तो आप बैकअप से रिस्टार्ट भी कर सकते हो। और जो दोस्तों इस तरह की वीडियो आपके फ़ोन के ऊपर और डिवाइस के ऊपर पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो। इस वीडियो को अगर आपको पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करो, कमेंट करके बताओ अगर आपको कोई परेशानी हो तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करो इस वीडियो को। Thank you for watching this video, have a nice day.